गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब लोग? और सुबह से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आज सोना की तबीयत ठीक नहीं है, मैं इनको लेके बैठी हुई हूँ, कुछ भी नहीं करने दे रही, कुछ भी। सिर्फ मैंने चाय बनाई है और सुबह का बिस्तर उठाया, दिया बाती की है। ये आएँगे तभी इसको लेंगे, तभी बहुत ज़्यादा रो रही, उल्टी हो रही है, सर्दी बैठ गई, पता नहीं क्या है, बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ जाती हूँ। और वंशिका अपनी बाहर खेल रही है, वो उनको पूरे दिन बुलाते रहो, सुनती नहीं है, तो मैंने बोला अपना ब्लॉग स्टार्ट कर देती हूँ। जाएगा नहीं जाएगा ये इतना नहीं पता, पर स्टार्ट कर देती हूँ। सोना ठीक हो तुम? ठीक हो? बिल्कुल भी नहीं रह रही है। जब बच्चे फिर रोए तो फिर क्या फ़ायदा, काम वाम करने का मन नहीं करता है। और फिर ठंडा मौसम हो रहा है, कल नहला दिया था मैंने, नहलाया तो जैसे ही रो, जैसे हर बार नहलाती वैसे ही नहलाया था गर्म पानी से, पर पता नहीं कैसे क्या हो गया, मुझे लग रहा है इसको सर्दी बैठ गई है। अभी ये आएंगे फिर मैं इनको दवाई दिलाने जाऊंगी, तब जाके कुछ करूँगी। फ़िलहाल चाय पिए और मुँह पोंछ के क्रीम लगा लेना, ठीक है। और अभी बस अपना खुद का नहाना आना हो गया, बाल वाल कुछ भी नहीं आया, आप देख सकते हो। क्या बाल वाल बाना, नहाना तो मुझे सुबह ही होता है, अगर मैं सुबह नहीं नहाऊंगी तो सारा काम मेरा वो हो जाएगा। और मैंने छोले रात को ही भिगो दिए थे, छोले की सब्ज़ी बनाऊंगी, अलग तरीके से बना रही हूँ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बहुत अच्छी recipe है, तो इसलिए मैंने अभी स्टार्ट कर दिया। वंशिका ये है, वंशिका अपने ट्यूशन के लिए तैयार हो रही है और इनको मैंने फ़ोन किया था, मैंने बोला आप आ जाओ, वो वैसे भी आ जाते हैं, आपको पता ही है अभी आ, टोकन का टाइम ख़त्म हो जाता तो जल्दी से आ जाते। और मेरे भोलेनाथ, भोलेनाथ बाबा, मैं ये फ़ोटो यहीं पे हमेशा लगा रहता, आपने नोटिस किया, बहुत टाइम हो गया जब से इनको लेके बैठी हूँ। छोटे गांव में भी ऐसे ही जब बच्चा रोता है तो लेके बैठना पड़ता है। बेड एड समेट लिया, झाड़ू वाड़ू नहीं लगा है, बस इनको उनको लेके बैठी हुई हूँ। तो चलिए काम कर लेते हैं। और कमरा इतना गंदा नहीं है, पर फिर भी जो पोंछा ओछा लग के पोंछे की अलग ही वंशिका वो उठा के रख दो, वो उठा के रख दो। पोंछे की जो चमक है वो आई आ, आपको पता अलग ही दिखती है। तो इतना कुछ नहीं है, बस बर्तन मतलब मोटा मोटा काम कर लिया है, बर्तन हो गए, बिस्तर हो गया, क्योंकि बिस्तर उठाए नहीं ना तो पूरा कमरा आपको कमरा नहीं दिखेगा, पूरा फैला फैला सा दिखेगा। तो ये मोट ये सो रही थी, जब तक ये सोई है उतना उतना मैंने किया है और नहीं किया है। तो चलिए काम कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं मिल पाती। पहले नहीं दवाई दिलाने जाऊंगी, भाप लगवाऊंगी। मैंने विक्स की मालिश की है, लहसुन डाल के तेल की मालिश की है। नहीं रो नहीं, क्या हो गया? तो चलिए ढेर सारी आप लोगों से बातें होने के बाद यहाँ पे मैंने लिया अचार और मेरा जूड़ा देखिए, क्योंकि टाइम ही नहीं मिला बाल वगैरह बनाने का, ठीक है होता है। ये अचार लिया है आम का लिए, इस बार मैंने कोई अचार नहीं डाला, मैंने रेडीमेड लिया है। यहाँ पे बेचने वाले आए थे उनसे कटहल का, मिर्ची का, नींबू का और आम का पाँच छः अचार लिए आधी आधी किलो, क्योंकि ना सब्ज़ी वगैरह समझ में ना आए तो ठीक है, टिफ़िन वगैरह में इनसे खिला दो, दे दो। और ये सोना को आंगनबाड़ी से मिले, दलिया है, चना है, गुड़ है, हर महीने मिलता है तो मैंने बोला इनको डब्बे में भर देती हूँ। और ये गए हैं सोना को दवाई दिलाने, जैसे कि मैंने बताया था उसकी तबीयत ठीक नहीं है तो काम करने का मन नहीं होता है, मैंने वो गई है तब तक मैं कर लेती हूँ। कटहल का कटहल का अचार किस किस को पसंद है प्लीज़ बताइएगा मुझे, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है आप लोग बताते हो। तो इन सबको यहाँ अभी कि आपको फैला फैला सा लग रहा है, पर अभी मैं समेट लूँगी, क्योंकि जब वो गई है उनको, वो आ गए थे गाड़ी लेके, फिर वो दवाई दिलाने गए, तब मुझे थोड़ा सा टाइम मिला तो मैंने बोला ये सारा रख देती हूँ समेट के। और ये मैंने छोले भिगोए थे जैसा बताया मैंने, और छोले मेरे काफ़ी अच्छे से भींग चुके हैं, मुझे इसके वो बनानी है। और गैस साफ़ की थी, चूल्हे वूल्हे मैंने सेट नहीं किए थे, सब कुछ मतलब वैसे का ही वैसे छोड़ दिया है। और चने कटोरी में कर दे, चने की आपको याद होगा मैंने चने आ, आ, उस पर कमेंट आया था, चने की कचौड़ी मैंने शेयर की थी भुंजे हुए चने की, तो कमेंट आया था आप चने के सतुए के क्यों नहीं बनाते, तो अगर वो होते तो मैं इतनी मेहनत क्यों करती, पीसती क्यों, तो वो नहीं थे ना, तो इसलिए चने के मैंने कचौड़ी बनाई थी जो कि बहुत अच्छी बनी थी। मुझे नहीं पता आप लोगों ने ट्राई नहीं की है या नहीं की है, पर अगर देखा हो तो ट्राई ज़रूर करिएगा। और ये पानी आया था तो पानी आपको पता ही मुझे छोटे बर्तनों में भर के रखना होता है, क्योंकि नहीं भरूंगी ना तो हो नहीं पाता है, तो इसलिए। तो चलिए इसके बाद सोना आ जाए, फिर उनको दवाई वगैरह दूंगी और उनके लिए मुझे गर्म पानी ये सब करना होता है, तो ये इसी में हो जाता है। फ़िलहाल तो मैं चने लेके और आप लोगों के कमेंट देखूँगी और उनको क्या आया है क्या नहीं आया, क्योंकि उनके लिए भी टाइम देना होता है। फ़िलहाल तो मैं ऐसा कुछ नहीं कर रही हूँ, यही सारा देख रहे हैं। और यहाँ पे मैं छोलों को पीसने के लिए जा रही हूँ, क्योंकि पीस के मैं बहुत अच्छी recipe बनाने जा रही हूँ। और आप लोगों के कमेंट थे कल की वीडियो पे बहुत सारे कमेंट आए थे, कितनी सैलरी है, कुछ लोगों ने बोला दी आप अपनी सैलरी मत बताइएगा, पर मैं ये चाहती हूँ मैं आप मेरी फैमिली हो, जो कुछ हूँ मैं आपकी बदौलत हूँ, तो मुझे झूठ के सहारे से आज तक मैंने कुछ नहीं किया तो अब भी नहीं करूँगी। मेरी सैलरी है जो दो सौ इकतालीस डॉलर की आई है। अब आप जोड़ लीजिएगा, दो सौ इकतालीस डॉलर की आई है, क्योंकि आपको पता है मेरे डॉलर सारे कट गए थे, जिसके लिए मैंने वीडियो भी बनाया था, तो दो सौ इकतालीस डॉलर की आई है ये। मैं क्योंकि क्लियर बता, कोई भी यूट्यूबर क्लियर नहीं बताता, तब भी मैं क्लियर बता दे रही हूँ। सोलह हज़ार शायद पाँच सौ ऐसे ही कुछ आए थे, क्योंकि मुझे नहीं याद मेरे हस्बैंड के अकाउंट से वो किया तो उनको ही है। उन्होंने ही अभी मैं वॉइस ओवर कर रही थी, आपने थोड़ा सुना भी होगा, वो वो मुझे बता रहे थे कितना है। तो मैं यहाँ बिल्कुल भी झूठ और वो नहीं करना चाहूँगी, मैंने आपको क्लियर ही बताया है। और अब झूठ लगे या सच लगे मैं, मुझे नहीं पता क्योंकि मैं किसी के आ, वो छाती फाड़ के तो दिखा नहीं सकती हूँ। तो जो भी है जितना आया उतना बता दिया। सच और झूठ का फ़ैसला सफ़ाई और झूठ मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ क्योंकि जो जिनको झूठ लगता है उनको झूठ लगे, जिनको सच लगता है उनको सच लगे। पर झूठ क्यों बोलूँगी? झूठ बोलने से मेरे पैसे आपके पास थोड़ा पहुँच जाएँगे, ये बताइए। तो झूठ सच ऐसा कुछ भी नहीं है, जो था मैंने बता दिया क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट आएँगे, पर मैंने क्लियर किया मेरे जब डिसेबल हुआ था तो क्या हो गया था। तो चलिए मैंने सैलरी की बात बता दी। यहाँ पे मेरे छोले थे वो भी पिस गए हैं और वंशिका अपनी पूजा की तैयारी करने जा रही मुँह हाथ, तो अब मैं सिल को धो के रख देती हूँ क्योंकि फिर गंदी हो। और देखिए ढेर सारे बर्तन पड़े हैं, कपड़े भी पड़े हैं, मतलब बहुत सारा काम है। और शाम के पाँच छः बज गए, आज नहीं धोया <clears throat> कपड़े वगैरह नहीं धोए थे क्योंकि सोना की तबीयत ठीक नहीं थी ना, तो इन्होंने मना कर दिया। तो मैं भी अपना मुँह हाथ धो के पूजा कर लेती हूँ। मेरी दो टाइम, दोनों टाइम की पूजा पक्की है। मैं पूजा ज़्यादा ही वो हो तो छोड़ती हूँ। देखिए वंशिका मेरे जैसी करती जा रही है, वो अपने पैर वगैरह सब धोएगी। पता है मैं ये चाहती हूँ कुछ भी करो, चाहे लोग वो हमारे बारे में कुछ भी सोचे, अपनी तरफ से साफ़ रहो, अपने मन में कोई भी वो ना रखो, क्योंकि हम साफ़ हैं ना तो हम किसी से भी नज़रें मिला सकते हैं। अगर हम आपसे झूठ बोलेंगे तो हम खुद से नज़रें नहीं मिला सकते। तो मुझे कोई, मैं फिर से, मुझे मुझे पता है कमेंट आएँगे कि आप एक बात को कितने बार बोलते हो। मैं इसलिए बोलती हूँ, मैं ये नहीं चाहती मेरी वजह से कोई कन्फ्यूज़न हो, मेरी फैमिली को कोई बात ना समझ में आए, तो मैं एक बात को बार बार इसलिए रिपीट करती हूँ। तो मैंने अपनी जो भी क्लियर है वो बता दिया है और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे अपने आप लोग जो जो मुझसे प्यार करते हैं और मेरे लिए इतनी सारी दुआएँ करते हैं, मैं, मुझे उनसे फ़र्क पड़ता है। ठीक है, ये सारी क्लियर हो गई। और चलिए सब्जी को तैयार करते हैं तड़का देने की। तड़का देने के लिए मैंने बड़ी इलायची, दालचीनी, सूखी मिर्ची चार पाँच चार डाली हैं और अदरक वगैरह अभी नहीं डालूँगी मैं, वो डालूँगी, आप लोग देखते रहिए कब डालती हूँ। और इसको अच्छे तेल मेरा काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया है और लहसुन ऐसन इसमें लहसुन वाले नहीं बना रही हूँ। और प्याज मेरा भून गया, चार या तीन मैंने मिर्ची डाली है। और प्लीज़ अगर आपको ये रेसिपी मेरे सादा सिंपल से वो होते हैं तो ऐसी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है। दही वाले छोले बनाने जा रही हूँ, अगर आप लोगों को लगे तो ट्राई ज़रूर करिएगा। आप लोग ट्राई करते हो ना तो मुझे हाँ लगता है मैंने आपको कुछ बता पाई हूँ। तो यहाँ पे ये भुन जाएगा, इसके बाद इसमें टमाटर डाल दूँगी। और देखो ना ये मेरी पन्नी मतलब चिपकाने वाली इतनी महँगी मंगाई थी और छूटती जा रही है। पर मुझे कमेंट आए थे कि आप इस पर चिपका लो कुछ ना कुछ, तो करूँगी, अभी तो नहीं पता है। बच्चे बच्चे बीमार हों फिर इतना तो नहीं हो पाता, थोड़ा मैं ना सो भी जाती हूँ। वैसे आजकल कमेंट के रिप्लाई मैं नहीं करती हूँ, मेरे हस्बैंड करते हैं। आप सबको कमेंट के रिप्लाई वही करते हैं क्योंकि मैं फ़ोन से दूर रहती हूँ। क्योंकि फ़ोन में पूरे देर रहो ना तो मेरे सर में दर्द होने लग जाता है, तो मैं फ़ोन से दूर रहती हूँ। सारे कमेंट क्या कौन लिख रहा है क्या नहीं, सारा कुछ यही देखते हैं।
तो मेरे टमाटर भुंज गए थे, उसमें सारे मसाले डाल दिए, इनको हिलाना अच्छे से भुन जाए, फिर मुझे इसमें सारे मसाले डाल देने हैं। तो यही था और कुछ सोच रही हूँ, कुछ प्लान कर रही हूँ। <clears throat> और गाड़ियों की तो हमें पता आपको नहीं बता सकती, मैंने पीसे थे वो थे। पीस के ना कुछ अलग ही फ्लेवर आ जाता है, अलग ही स्वाद चला जाता है। क्योंकि छोले तो हम कई तरीके से खा चुके ऐसे बनाओ वैसे बनाओ, एक बार इस तरीके से भी। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया, कितना सुंदर लग रहे हैं, आप देख सकते हो ना, बहुत ही। तो जितने ये देखने में सुंदर लग रहे हैं ना, उतने खाने में भी सुंदर हैं। और इसमें थोड़ा सा पानी डालूँ, ज़्यादा नहीं, क्योंकि मुझे इसमें दही डालना है। दही में मेरे कन्फ्यूज़न आप लोगों के आ जाता है कि दही है कि लस्सी, ये दही है दस रुपये वाला। ये देखिए। कमेंट आते हैं कि दही डाला कि लस्सी डाली, तो यहाँ पे मैंने इसको खोल के पूरा पैकेट डाल दूँगी और इसको हिलाते रहना है। अगर हिलाएँगे नहीं ना तो फट जाएगा ये, तो इसको हिलाते रहेंगे और जब ये हिल जाएगा अच्छे से, मतलब हिल जाएगा, मतलब कि जब से अच्छा हो जाएगा, तब हम इसमें कुकर का ढक्कन लगा देंगे, क्योंकि और फिर दो या तीन सीटी आने देंगे। सीटी आएगी तो इसका एकदम लुक चेंज हो जाएगा। तो चलिए इसको हिलाते रहेंगे, नहीं तो ये फट जाएगा। और मुझे जितनी भी ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से मैं पानी डालूँगी और इसको बस कुकर का ढक्कन, आप चाहें तो कस्तूरी मेथी डाल सकते इसमें धनिया डाल सकते, पर मेरे पास कस्तूरी मेथी ना धनिया दोनों ही नहीं थे तो मैंने नहीं डाला है, तो आप लोग डाल सकती है, डाल दीजिएगा। तो चलिए इसको जब तक उफने का, देखिए उफान आ गया है, साइड साइड से थोड़ा थोड़ा दिख रहा है ना, मैं इसका ढक्कन बंद कर देती हूँ और तीन चार सीटी बाद मैं आपको इसको दिखाती हूँ कैसी बनी। तो और ये चाय का पानी है, अदरक वगैरह डाल के मुझे इसमें छोलों में डाला है। और ये मेरी छोले हैं जो मेरे इस तरीके के बन के तैयार हुए। आप चाहें चावल के साथ, रोटी के साथ, दलिए के साथ, जिसके भी साथ आप चाहें तो खा सकते हैं। देखिए बहुत सुंदर लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं, और मैं सोची थी थोड़ा वो जिनके रेसिपी के चैनल होते हैं वो डेकोरेट करते हैं ना, वो सोची पर दली थोड़ा सा भी दही बचा ही नहीं तो इतना तीन बूंदे ही बचा, सारा डाल दिया था मैंने। तो ये थे मेरे छोलों की रेसिपी, दही वाले छोले। वीडियो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगली वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय और अपना ध्यान रखिएगा।